हेलो प्यारे बच्चों, बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज के इस वीडियो में हम क्लास सेकंड के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर फोर की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपके इस वर्कशीट का टॉपिक है मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, write the names of means of transport shown in the picture and mention their modes. बच्चों यहाँ पर जो पिक्चर में ट्रांसपोर्ट के साधन दिखाए गए हैं उनके नाम लिखने हैं और उनका क्या मीडियम है, क्या मोड है, उसका नाम लिखना है। तो बच्चों जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है, पिक्चर में कौन सा साधन है? बुलक कार्ट। इसका मोड क्या है ट्रांसपोर्ट का? रोडवेज। कहाँ पर चलती है ये? सड़क पर चलती है। अब इसी तरीके से नेक्स्ट पिक्चर में क्या है बच्चों? ये ऑटो रिक्शा है। तो यहाँ पर हमें क्या लिखना है? Name of means of transport auto rickshaw, mode of transport roadways. कहाँ चलती है? सड़क पर चलती है। अब इसी तरीके से इस पिक्चर में क्या है बच्चों? Name of means of transport, तो इसे क्या कहते हैं? शिप कहते हैं, जहाज। मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट कहाँ पर चलता है ये? वाटरवेज, पानी में चलता है। नेक्स्ट है name of means of transport, ये कौन सा ट्रांसपोर्ट है? ये है बस। मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट कहाँ पर चलता है? इसका मोड क्या है? रोडवेज, सड़क पर चलता है। नेक्स्ट है name of means of transport, कौन सा ट्रांसपोर्ट है बच्चों ये? एरोप्लेन, हवाई जहाज। मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट कहाँ पर चलता है? एयरवेज, वायु में चलता है। क्वेश्चन टू है चूज द करेक्ट ऑप्शन, सही ऑप्शन को चुनिए for the following questions. Questions के लिए name the faster means of transport, इनमें से सबसे तेज चलने वाला ट्रांसपोर्ट कौन सा है? एयरप्लेन या फिर बस? तो यहाँ पर है एयरप्लेन। नेक्स्ट है maximum number of persons can travel in train और कार। ज़्यादा संख्या में लोग किसमें यात्रा कर सकते हैं, ट्रेन में या कार में? तो ट्रेन में कर सकते हैं। नेक्स्ट है which means of transport is used in water, पानी में कौन सा यातायात का साधन यूज किया जाता है? ट्रक और बोट। तो हम किसको यूज करते हैं? बोट को। Next is a train travels on rail track और वाटर। एक ट्रेन जो है वो कहाँ पर चलती है? रेल ट्रैक पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है complete it by writing means of transport. बच्चों यहाँ पर हमें ट्रांसपोर्ट के नाम लिखने हैं। बच्चों यहाँ पर हमें उन यातायात के साधनों के नाम लिखने हैं जो रोड पर चलते हैं, एयर में चलते हैं और वाटर में चलते हैं। तो रोडवेज वाले साधन कौन से हैं? Cycle, bike and car. Airways में कौन कौन से चलते हैं? एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर और हॉट एयर बैलून। वाटरवेज में boat, ship and submarine. Next question is draw and colour any means of transport. बच्चों यहाँ पर आपको कोई सा भी यातायात के साधन का चित्र बनाना है। तो यहाँ पर है पिक्चर साइकिल की है, ये है बच्चों बाइक, ये है बस और ये क्या है बच्चों? एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर, ट्रेन। तो आप इनमें से बच्चों किसी भी यातायात के साधन का चित्र बना सकते हैं।
नेक्स्ट है बच्चों लाइफ स्किल ट्रैफिक रूल्स। ये है बच्चों ट्रैफिक लाइट्स। जब रेड लाइट जलती है तो इसका क्या मतलब होता है? स्टॉप। जब येलो लाइट जलती है तो इसका मतलब होता है वेट करिए, और जब ग्रीन लाइट जलती है तो it means go. Question five है choose pick and write the correct sentence regarding traffic rules. Traffic rules के बारे में जो सही सेंटेंस है उसको देखिए और उसे लिखिए फ्रॉम द फॉलोइंग सेंटेंसेस, नीचे दिए गए सेंटेंसेस में से। फर्स्ट है ग्रीन मीन्स स्टॉप, हरे का मतलब होता है रुक जाइए। Only when the signal turns green, जब सिग्नल हरा हो जाता है व्हीकल्स हैव टू स्टॉप, तो व्हीकल्स को रुकना होता है, तो ये गलत है। Red means to stop, red का मतलब होता है रुक जाइए। When the signal turns red, जब सिग्नल रेड हो जाता है all the vehicles have to stop, तो सारे जो व्हीकल्स होते हैं उन्हें रुकना होता है, रुक जाते हैं। तो बच्चों ये वाला जो सेंटेंस है वो सही है। नेक्स्ट है yellow means to slow down, yellow का अर्थ होता है धीमा हो जाना। When the signal turns yellow, जब सिग्नल येलो हो जाता है vehicles should slow down and prepare to stop, तो व्हीकल्स को धीमा हो जाना चाहिए और स्टॉप के लिए तैयार हो जाना चाहिए। इनमें से बच्चों करेक्ट सेंटेंस है red means to stop, red का मतलब होता है रुक जाइए। When the signal turns red, जब सिग्नल लाल हो जाता है all the vehicles have to stop, तो सारे व्हीकल्स रुक जाते हैं। नेक्स्ट है nothing is done by dream only, success is achieved through efforts. कोई भी कार्य केवल सपनों से नहीं किया जा सकता, उसके लिए क्या करना होता है? प्रयास की ज़रूरत होती है। किसने कहा है? बी के शिवानी ने। ग्रीन कलर थीम है eat any green colour food like pear, ककड़ी, खीरा और एनी अदर। बच्चों आज आपको ग्रीन कलर के फूड आइटम खाने हैं जैसे कि नाशपाती, ककड़ी, खीरा या कोई भी अन्य। नेक्स्ट है game, cards, ship, rummy, minus, बाजार, चटाई etcetera. Play with your family. Next है बच्चों activity of the day, collect any five different leaves, अलग अलग प्रकार की पांच पत्तियां इकट्ठा करें and paste them in your notebook, और उन्हें अपनी नोटबुक में चिपकाएं। Also write the name of plant, और वो किस प्लांट की पत्तियां हैं उस प्लांट का नाम भी लिखें। नेक्स्ट है बच्चों daily routine, include the following habits in your daily routine. बच्चों आपको दी गई हैबिट्स को अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करना है, ऐड करना है। Begin your day by greeting your parents, अपने दिन की शुरुआत अपने माता पिता को अभिवादन करने से करें। Brush your teeth twice a day, एक दिन में दो बार ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना स्नान करें, इट मीन्स नहाएं। Drink plenty of water and eat a balanced diet, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं और संतुलित भोजन लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने फेस को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और बार बार अपने हाथों को धोएं। Complete your homework on time, अपना होमवर्क, होमवर्क मीन्स गृह कार्य टाइम से करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.